चंडिगड के भाजपा सांसत कीरण खेर पिछले धेड़ साल से शेहर में दिखाई नहीं दी इस बात को लेकर चंडिगड कॉंग्रेस पाची के नेता लगातार भाजपा पर हमलावर हैं कॉंगर्स के आरोफों का जवाब देने के लिए चंडिगड भाजपा अध्यक्ष ने बुदवार को सेक्टर 33 स्थित भाजपा कारियाले में प्रेस कॉंफरेंस की आपको बता दे कि चंडिगड भाजपा अध्यक्ष अरुन सूद ने सांसत कीरन खेर का बचाव करते हुए कहा कि वह इस समय मुंबई में हैं और हड्डियों से जुड़ी गंभीर भीमारी से पिडित हैं कीरन खेर लंबे समय से अस्पताल में भरती थी उन्होंने कहा कि अभी उन्हें इलाज के लिए हर सपता में एक दिन अस्पताल में भरती होना पड़ता है इस समय वे खत्रे से बाहर है अरुन सूद ने यह भी कहा कि पिछले साल दिसंबर महीने में उनके हाग की हड़ी में फ्रेक्चर हो गया था जिसके बाद उन्हें एयर लिफ्ट कर मुंबई ले जाया गया सांसत खेर बेशक शहर में नहीं आ रही लेकिन पाटे के कारे करम और लोगों के समस्याओं को लेकर वहनी रंतर उनके संपर्क में है अरुन सूद ने यह भी विश्वास जिताया कि अगले तीन से चार महा के भीतर सांसत चंडीगण में आ जाएगी देखे अरुन सूद ने क्या कुछ कहा और वो बॉंड़े में देखे पूरी ज्यांकारी बुरी के इपाट चीजें आज़ी कुछ समझार पत्रों में कुछ ख़़रे चाहिए और वैसे भी कई दरा भी चीजें प्रवा में गुन रही थी तो इसको फ्लारीफाई करने के लिए ये फ्लेक्ट पूजीशन क्या था वाफ सब्लों के माधिन से चंडीगण सी जम्ता कर उटाने चाहिए चंडीगण आई तो लगाता वो दिसम्बर माधर शार दिसम्बर तक वो चंडीगण में अपने घाड़े उपस लिए इस दुरान पार्टी ने जो भी करेकर में रुपे नहीं समयता हूं कि शायद कोई दिन ऐसा नहीं था जिस दिन संगठन के साथ मेरे साथ किरंजी लग लगातार इंटर्स नहीं थी पार्टी क्या कर रही है उसके लिए लगातार सजीयों के लगातार लाक पैकेट जो है अड्मिस्टेशन चंडीगण में रोजबाटी थी और उसमें अकेला बातिये जंदा पार्टीगण योगदान था वो बहतार हजार से लेके 55,000 फूल पै यह कॉटन के मास पंडे घर कर जाकर बाते हैं झाँ झाँ झाँ